तो एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल online exam institute पर। तो जैसा कि आप लोग थंबनेल पर देख ही चुके होंगे, आज हम आप लोगों को बताएंगे कि राज्य पार्टी या खुद की राष्ट्रीय पार्टी कैसे बनाएं, जैसे कि BJP की तरीके या कांग्रेस पार्टी के तरीके से राष्ट्रीय पार्टी खुद की कैसे बनाएं। तो ये बताने से पहले कुछ इसके बारे में बता देते हैं बेसिक। तो इंडिया में दो तरीके की पार्टियां हैं। पहली पार्टी है राष्ट्रीय पार्टी और दूसरी राज्य पार्टी, उसको क्षेत्रीय पार्टी भी बोलते हैं राज्य पार्टी को। तो राष्ट्रीय पार्टी के कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी। इसी तरीके से मान्यता प्राप्त टोटल सात राष्ट्रीय पार्टी है। क्षेत्रीय पार्टी के कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे समाजवादी पार्टी जो उत्तर प्रदेश में है, आम आदमी पार्टी जो अरविंद केजरीवाल की दिल्ली में है, शिवसेना महाराष्ट्र में है, राष्ट्रीय जनता दल बिहार में है जो लालू जी चलाते हैं। तो इसी तरीके से टोटल 59 क्षेत्रीय पार्टी है इंडिया के अंतर्गत। तो ये क्वेश्चन हम आप लोगों को इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जो RRB NTPC CBT 2 previous year 2017 के पेपर में ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया है। एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, देख लो, पूछा गया है यदि किसी राजनीतिक दल को या अधिक राज्यों में एक मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के रूप में माना जाता है तो उसे पूरे भारत में एक राष्ट्रीय पार्टी के रूप में जाना जाएगा। तो ये एक क्वेश्चन पूछा गया है राष्ट्रीय पार्टी से, और एक दूसरा क्वेश्चन आगे है हंड्रेड नंबर क्वेश्चन पे, उस पर पूछा गया है राज्य पार्टी के बारे में। तो सबसे पहले हम दोनों आपको बताएंगे, राष्ट्रीय पार्टी खुद की कैसे बनाएं और क्षेत्रीय पार्टी खुद की कैसे बनाएं। तो सबसे पहले चलते हैं, हम बात करते हैं राष्ट्रीय पार्टी की कि खुद की राष्ट्रीय पार्टी कैसे बनाएं। तो खुद की राष्ट्रीय पार्टी बनाने के लिए सबसे पहले आपको निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ेगा, लोकसभा या विधानसभा का। मतलब कोई पार्टी आपको टिकट नहीं देगी तभी तो आप राष्ट्रीय पार्टी खुद की बनाएंगे। तो सबसे पहले विधानसभा या लोकसभा में आप निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। चुनाव लड़ने के बाद आपको चार राज्य, जो इंडिया में अट्ठाईस राज्य हैं और दो यूनियन टेरिटरीज हैं जिसमें मतलब इलेक्शन होते हैं, जैसे दिल्ली पांडिचेरी को मिला के, मतलब अट्ठाईस राज्य और दिल्ली पांडिचेरी में मिला के अगर आप इलेक्शन लड़ते हैं तो चार राज्यों में से या उससे अधिक राज्यों में मिला के आप छः परसेंट वैलिड वोट पाते हैं या फिर प्लस में लोकसभा की चार सीटें जीतते हैं, तब आप राष्ट्रीय पार्टी बना सकते हैं। ये तो है पहली नंबर शर्त।
इसको फिर से देख लेते हैं। राष्ट्रीय पार्टी बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, विधानसभा या लोकसभा में आप चुनाव लड़ोगे निर्दलीय, तो उसमें से आपको जो इंडिया के अंदर चार राज्य हैं उन चार राज्यों में से या उससे अधिक राज्यों में से छः परसेंट वैलिड वोट आपको प्राप्त करना है, प्लस में चार लोकसभा की सीटें भी जीतना है। तो ये पहला पॉइंट है। और इसकी शर्त नंबर दूसरी है कि लोकसभा चुनाव में आप दो परसेंट सीटें जीतेंगे। दो परसेंट सीट मतलब ग्यारह सीटें हुई, क्योंकि मतलब लोकसभा की टोटल सीटें हैं पाँच सौ पैंतालीस, इंडिया के अंतर्गत पाँच सौ पैंतालीस टोटल सीटें हैं, तो पाँच सौ पैंतालीस का दो परसेंट निकालेंगे तो ग्यारह सीटें आएंगी। तो आप लोकसभा के चुनाव में दो सीट, दो परसेंट सीटें या ग्यारह सीटें जीतते हैं। उसके साथ में तीन राज्यों या उससे अधिक राज्यों से आपका उम्मीदवार जीतता है, मतलब जो अट्ठाईस राज्य हैं तो अट्ठाईस राज्यों में कम से कम तीन अलग अलग राज्यों से आपका उम्मीदवार जीतना चाहिए या उससे अधिक राज्य होंगे तब भी चल जाएगा, तब भी आपकी राष्ट्रीय पार्टी बन जाएगी। इसका तीसरा पॉइंट ये है कि अगर आप चार राज्यों में आपकी क्षेत्रीय पार्टी है, अगर आपकी जो चार राज्यों में क्षेत्रीय पार्टी है आपकी, तब आप राष्ट्रीय पार्टी बना सकते हैं। ठीक है, तो अब चलते हैं आप राज्य राष्ट्रीय पार्टी कैसे बना सकते हैं उसकी बात करते हैं। तो राज्य पार्टी बनाने के लिए सबसे पहला पॉइंट आपको इसमें भी वही करना है कि आपको निर्दलीय चुनाव लड़ना पड़ेगा। तो पहली शर्त यह है, विधानसभा चुनाव में जो विधानसभा किसी एक मतलब राज्य से आप लड़ोगे रा, राज्य पार्टी के लिए, तो उस संबंधित राज्य में आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है। चुनाव की में जो वैलिड वोटें हैं उसका छः परसेंट आपको मिलनी चाहिए और उसी राज्य में कम से कम आप विधानसभा की दो सीटें भी जीतें, तब आप एक क्षेत्रीय पार्टी बना सकते हैं। ये तो शर्त नंबर एक हुई। शर्त नंबर दो है, अगर आपको क्षेत्रीय पार्टी बनानी है तो तो आप लोकसभा का चुनाव लड़ो। जो संबंधित राज्य है आपका उसी राज्य में आप लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं, चुनाव लड़िए निर्दलीय, और वहाँ के जो वैलिड वोट हैं उसका छः परसेंट आपको मिले और उसी राज्य से कम से कम एक लोकसभा की सीट भी आप जीतेंगे, तब आप अपनी local party या क्षेत्रीय पार्टी या राज्य पार्टी बना सकते हैं। तो पॉइंट नंबर तीन पे चलते हैं। विधानसभा में तीन सीटें आप जीतो या फिर तीन परसेंट सीटें जो भी अधिक हों, मतलब कोई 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 जो राज्य है वो उसमें कम या ज़्यादा मतलब विधानसभा सीटें होती हैं, तो उस पर ये पॉइंट है। आप जिस संबंधित राज्य से विधानसभा का इलेक्शन लड़ रहे हैं तो उसमें विधानसभा की कम से कम तीन सीटें जीतें या फिर तीन परसेंट सीटें, तो इन तीन सीटों या तीन परसेंट सीटों में जो भी अधिक है वो माना जाएगा। तो तीन परसेंट सीटें आपको जीतनी है, तब जाके आप राज्य पार्टी बना सकते हैं। ठीक है, फिर इसका चौथी शर्त देख लेते हैं। क्षेत्रीय पार्टी अगर आपको बनानी है तो आप एक चौथी शर्त ये भी है कि आप लोकसभा में पच्चीस में से एक सीट अगर आप जीतते हैं, पच्चीस सीटों में एक सीट अगर आप जीत जाते हैं किसी राज्य के अंतर्गत, तो आप एक क्षेत्रीय पार्टी बना सकते हैं। और एक क्षेत्रीय पार्टी का एक और लास्ट पॉइंट है, किसी राज्य के लोकसभा या विधानसभा चुनाव में अगर आप जिस संबंधित राज्य से चुनाव लड़ रहे हैं तो उस राज्य में आप या तो लोकसभा चुनाव लड़ें या तो विधानसभा चुनाव लड़ें, दोनों में से किसी एक में अगर आप आठ परसेंट वैलिड वोट्स पा रहे हैं तो आप अपनी राष्ट्रीय पार्टी खुद की बना सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि अपनी खुद की क्षेत्रीय पार्टी, जैसे उत्तर प्रदेश में इस समय आदित्यनाथ योगी जी की भाजपा सरकार है, तो समाजवादी पार्टी है, आम आदमी पार्टी है, इस तरीके की क्षेत्रीय पार्टी आप कैसे बना सकते हैं। और जैसे BJP, कांग्रेस या बहुजन समाजवादी पार्टी के तरीके से आप राष्ट्रीय पार्टी अपनी खुद कैसे बना सकते हैं। तो इस video से आपको क्लियर हो गया होगा। और ये जितने सारी शर्तें हैं, इन सारी शर्तों को हम लोग याद रखेंगे, क्योंकि सारी शर्तों से ही क्वेश्चन बना रहा है RRB NTPC. ठीक है, तो video देखने के लिए thank you. अगर हमारे चैनल को अभी तक आप लोग नो आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद, thank you.